नमस्कार किसान साथियों, आइए जानते हैं मध्य प्रदेश में अगले तीन दिन मौसम का क्या मिजाज रहने वाला है। मध्य प्रदेश के मौसम में परिवर्तन हो सकता है। एक दो दिन में तेज बारिश होने के आसार हैं। इधर बारिश कम होते ही तापमान फिर बढ़ने लगा था, इसलिए मौसम विभाग ने छः संभाग और आठ जिलों में बिजली गिरने की संभावना जताई है। बंगाल की खाड़ी में बना कम दबाव का क्षेत्र जो दक्षिणी ओडिशा एवं उत्तरी आंध्र प्रदेश में सक्रिय होने के आसार हैं। इसके प्रभाव से मध्य प्रदेश में अगले एक दो दिन में वर्षा की गतिविधियों में तेज़ी देखने को मिल सकती है। वहीं अगर मौसम वैज्ञानिकों की माने तो दिनांक 12 से 15 सितंबर के बीच में मध्य प्रदेश के कुछ इलाकों में बारिश में तेज़ी आएगी। समुद्र में हलचल बढ़ने के कारण बादलों का एक बड़ा कुनबा दक्षिण ओडिशा के तट को पार करता हुआ छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के रास्ते भारत के उत्तर दक्षिण की ओर राजस्थान की तरफ़ बढ़ेगा। यह बादल जहाँ से गुजरेंगे, वहाँ भारी बारिश होगी। मध्य प्रदेश में मौसम वैज्ञानिकों ने भोपाल, शहडोल, जबलपुर, नर्मदापुरम और चंबल संभाग और विदिशा जिला एवं धार, पन्ना, सागर, शाजापुर, दमोह, देवास, छतरपुर और आगर मालवा जिलों में आसमान में बादलों की जमावट की सूचना दी है। अनुमान लगाया जा रहा है कि अगले 24 घंटे में बारिश शुरू हो सकती है। जब तक बादल भारत की मैदानी सीमा के ऊपर मंडराते रहेंगे, तब तक बारिश होने के पूरे आसार हैं। मौसम विभाग के अनुसार उत्तर प्रदेश की तरफ़ ऊंचाई पर स्थित ट्रफ लाइन 12 सितंबर तक एमपी के ग्वालियर चंबल बेल्ट में नीचे आ जाएगी। इससे दूसरा सिस्टम 12 सितंबर से एक्टिव हो जाएगा, जिससे तीन दिन तक भोपाल, उज्जैन, इंदौर, सागर, रायसेन, विदिशा, गुना, ग्वालियर, चंबल, बुंदेलखंड, बघेलखंड समेत कई इलाकों में बारिश होगी। विभाग के अनुसार इन इलाकों में भारी बारिश के आसार कम हैं, लेकिन इन क्षेत्रों में सामान्य बारिश का कोटा पूरा हो सकता है। मौसम केंद्र से मिल रही जानकारी के अनुसार अगले 48 घंटों में प्रदेश में एक नया सिस्टम बनने के पूरे आसार हैं। यह बहुत ज़्यादा प्रभावी नहीं है, लेकिन बारिश ज़रूर कराएगा। बंगाल की खाड़ी में लो प्रेशर एरिया, कम दबाव का क्षेत्र बनने लगा है, जो जल्दी ही पूरी तरह एक्टिव हो जाएगा। तो आपको कैसी लगी मौसम की जानकारी कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और अगर जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।